So hey guys, welcome back you all to this channel. आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं God Father strategy और गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी, जो कॉल और पुट दोनों साइड में हमने दिया था, ठीक है। कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जब भी मार्केट अप ट्रेंड में होगा तो उस टाइम पे बुलिश trade कैसे ले सकते हैं। डाउन ट्रेंड के लिए तो मैंने पुट साइड का बहुत अच्छा trade बता रखा था, बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी दे रखा हूँ, God Zilla scalping strategy part one and part two भी मैं कल अपलोड कर दिया था। तो अभी हम डिस्कस करेंगे, अभी करेंटली मार्केट देख सकते हैं, अभी लाइव चल रहा है मार्केट, ठीक है। आज है फरवरी, फर्स्ट फरवरी, और सबसे बड़ी बात आज क्या है, बजट है, ठीक है, बजट है। तो बजट में trading थोड़ा डिफिकल्ट होता है, थोड़ा आ, इतना इजी मार्केट नहीं मिलता है। अगर आपको अच्छा से एनालिसिस नहीं करना आता, न्यूज़ एनालिसिस, तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है बजट से, बजट के टाइम पे trade करना। That's why सोचा हूँ कि अभी मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँ, ठीक है, जिसमें मैं अच्छे से डिस्कस कर लूँ God father strategy, Godzilla scalping strategy, और एक दो सबसे इंपॉर्टेंट, जो दो इंपॉर्टेंट बात, बात मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस टॉपिक्स पे कि अगर God Father या फिर गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हैं तो ये दो बात का हमेशा ध्यान रखेंगे, तभी आपको एक बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। सबसे पहले आज देख सकते हैं God Father strategy आज किया क्या है, ठीक है। तो God Father strategy हमेशा से हमारा क्या रहता है, सेकंड कैंडल का हाई लो को मार्क करेंगे, ठीक है। तो ये सेकंड कैंडल था, थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम रहता है। सेकंड कैंडल का हाई लो मार्क कर लिए, देखिए ऊपर के ब्रेकआउट दिया, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉल का पोजीशन बनाएंगे। जैसे ही हम कॉल की पोजीशन बनाएंगे और सेम कैंडल का लो स्टॉप लॉस जो कि दो सौ पॉइंट का आ रहा है तो हम नहीं रखेंगे, मर्जी है आप सौ पॉइंट का भी रख सकते हो, जो भी मन करे। तो अगर किसी ने इस कैंडल का लो का स्टॉप लॉस रखा होगा तो वो आज बड़े प्रॉफिट्स को कैप्चर किए होंगे, approximately seven six to seven hundred point. तो ऑन एन एवरेज पर लॉट मैं नहीं भी बोलूँ तो दस से बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट आराम से हो गया होगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। और अगर कोई पहले भी निकल गया होगा तब भी on an average per lot दो हज़ार पच्चीस सौ का प्रॉफिट हो ही गया होगा। तो ये Godzilla scalping God father strategy तो देख सकते हैं, कल भी प्रॉफिट दिया, आज भी प्रॉफिट दिया, उसके पहले दिन भी प्रॉफिट दिया, उसके पहले दिन भी प्रॉफिट दिया, कंटिन्यूसली देख सकते हैं। यहाँ पे trade मिला प्रॉफिट, यहाँ पे trade मिला प्रॉफिट, यहाँ पे trade मिला प्रॉफिट, ठीक है, आप देख सकते हैं। सेम चीज़ यहाँ पे भी trade मिला और ये प्रॉफिट। तो चार दिन लगातार back to back God father strategy profit दे चुका है। तो God Father strategy ना, अब मैं कहता हूँ एक बार लॉजिक समझाता हूँ कि ये काम हमेशा क्यों करता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। ये जो God Father strategy है ना, ये इंस्टीट्यूशंस को फॉलो करता है। इंस्टीट्यूशंस इन the sense कि आप बताओ, इंस्टीट्यूशंस क्या दस बार अगर trade लेंगे वो तो क्या आठ बार लॉस सहेंगे या फिर दो बार लॉस सहेंगे? तो इंस्टीट्यूशंस हमेशा आठ बार प्रॉफिट में रहेंगे और दो बार लॉस सहेंगे। तो हमें भी इंस्टीट्यूशंस के जैसा trade करना है, जिस साइड वो trade करते हैं हम उस साइड में trade लेते हैं। That's why ये स्ट्रैटेजी का एक्यूरेसी इतना अच्छा है और ये इतना अच्छा प्रॉफिट भी देता है और बंदे पैसे कमा रहे हैं बहुत अच्छे अच्छे। बहुत सारे लोगों का मैसेज आता है, किसी ने तीस हज़ार, किसी ने चालीस हज़ार ऐसे करके प्रॉफिट करते हैं। मुझे मैसेज भेजते अच्छा लगता है, कोई बात नहीं, आप सब प्रॉफिट करो। और भी अच्छे अच्छे स्ट्रैटेजी मैं लेके आऊँगा इनफैक्ट फ्यूचर में जब भी मुझे टाइम मिलेगा। बट फिलहाल अभी हम एक मंथ इस स्ट्रैटेजी को मास्टर करने वाले हैं कि मतलब अगर ये स्ट्रैटेजी सेटअप बनेगा तो हम पैसा नहीं छोड़ेंगे, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है।
तो ये तो एक ओवरव्यू हो गया God Father strategy का। एंड now अब हम लोग देखने वाले हैं क्या गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी। गॉडजिला में क्या था कि वन मिनट टाइम फ्रेम लगा लेना है और क्या करना है, बॉलिंजर बैंड को ओपन कर लेना है, ठीक है। जैसे आप ये चीज़ करेंगे, अब देखिए सुबह सुबह ही मैं अपडेट कर दिया TELEGRAM पे कि बजट का डे है, थोड़ा हम लोग अलर्ट होकर trade करेंगे क्योंकि मार्केट कहीं से भी रैंडमनेस दिखा सकता है, क्योंकि न्यूज़ ड्रिवन मार्केट अभी चल रहा है। अभी मार्केट में वैसा कुछ नहीं चल रहा कि हाँ मतलब प्राइस एक्शन इतना प्रॉपरली काम करेगा। प्राइस एक्शन काम कर रहा है बट इतना भी प्रॉपरली वे में काम नहीं करेगा क्योंकि न्यूज़ ड्रिवन मार्केट है। अभी जैसे भी कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आएगा मार्केट एकदम से ऊपर चला जाएगा, और जैसे ही कोई छोटा सा नेगेटिव न्यूज़ आएगा मार्केट एकदम से नीचे फॉल कर जाएगा। That's why मैंने अपडेट कर दिया था कि हाँ जितने भी लोग गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी यूज़ कर रहे हैं तो उनको जो भी प्रॉफिट मिले वो लॉक करते चले, कैप्चर करते चले, बड़े टारगेट्स का वेट नहीं करे। तो पहला trade तो हमें यही मिल गया था जहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली आप देख सकते हैं सौ डेढ़ सौ पॉइंट क्या क्या बोलते हैं, साठ सत्तर अस्सी पॉइंट का टारगेट यहीं पे मिल गया था। फिर सेकंड trade हम लोग को यहाँ मिला गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी के बेसिस पे ये कैंडल पे। उसके बाद देखिए लगभग डेढ़ सौ पॉइंट यहाँ पे कैप्चर हुआ और फिर एक स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ, कोई बात नहीं। फिर देखिए यहाँ पे एक trade मिला, ये भी ये trade था बट छोटा छोटा कैंडल था, करने वाला कर भी ले, कोई दिक्कत नहीं, दो स्टॉप लॉस हिट हुए। फिर यहाँ पे एक शूटिंग स्टार बना और ये देखिए शूटिंग स्टार वाला कितना बड़ा trade कैप्चर करके दिया, अप्रॉक्सीमेटली मैं नहीं भी बोलूँ तो कितना पॉइंट कैप्चर करके दिया, लगभग तीन दो सौ अस्सी पॉइंट। तो दो सौ अस्सी पॉइंट अगर आप कैप्चर कर रहे हो, वन इस टू फोर है ये, वन इस टू फोर अगर आप अचीव कर लो, यहाँ पे भी एक trade था, ये trade भी प्रॉफिट में दिया, ये trade था, ये trade हमारे लॉसेस में गए, कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस देंगे। फिर उसके बाद कोई trade था, ये एक trade था, स्टॉप लॉस हिट हुआ, कोई बात नहीं। फिर यहाँ पे एक सेम trade मिला और ये देखिए कितना बड़ा प्रॉफिट ये कैप्चर करके दिया, अप्रॉक्सीमेटली देख सकते हैं अभी तक मार्केट नीचे ही जा रहा है। उसके बाद ये देखिए, तो मैं गॉडजिला इसलिए बताता हूँ क्योंकि गॉडजिला क्या करता है, मैं टॉप्स को फाइंड आउट करने में हेल्प करता है। अगर Godzilla scalping strategy part one जो यूज़ कर रहे हैं तो उन्हें टॉप्स को फाइंड आउट करने में मजा आ ईजिली आइडेंटिफाई करके वो trade ले लेते होंगे पुट साइड। और जितने भी लोग Godzilla scalping strategy part two को यूज़ किए होंगे वो भी अच्छे खासे प्रॉफिट में होंगे। Godzilla scalping strategy part two इधर कहीं बहुत अच्छा काम किया, ये देखिए यहाँ पे देखिए हैमर बना, हैमर के बाद देखिए मार्केट लगभग वन वे दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मोमेंटम कर दिया, ठीक है। उसके बाद एक trade यहाँ पे भी बना <clears throat> ये हैमर पे, और ये भी एक अच्छा खासा मोमेंटम कर दिया। तो गॉडजिला बहुत ही एक यहाँ पे स्टॉप लॉस हमारा गया, कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे एक प्रॉफिट है, ये देखिए ये एक हैमर कैंडल बना, उसके बाद देखिए Godzilla scalping strategy part two ने फिर से लगभग 300 पॉइंट कैप्चर किया। तो जो जो इतने बड़े बड़े प्रॉफिट्स कैप्चर कर लेंगे उनको एक दो स्टॉप लॉस देने में सौ बीस चालीस पचास सौ पॉइंट का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो तीन तीन चार चार सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस टारगेट ले चुके होंगे, ठीक है। हाँ, जो भी लोग होंगे उन्हें प्रॉब्लम होंगे, उन्हें प्रॉब्लम होगा स्टॉप लॉस देने में। तो मैं कहता हूँ अगर फॉलो करना है तो कंटिन्यूसली वन मंथ तक फॉलो करो। God Father strategy का रूल ही है कि सिर्फ उस स्ट्रैटेजी को, मैं एकदम सिंपल और लॉजिकल बात बताता हूँ, इस स्ट्रैटेजी को वही फॉलो करे जो कंटिन्यूसली नेक्स्ट वन मंथ तक इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर सकते हैं, तब भी आपकी इसकी एक्यूरेसी दिखेगी। वरना होगा क्या, आप जिस दिन trade करोगे हो सकता है उस दिन तो वो स्टॉप लॉस देने वाला हो, तो आपको स्ट्रैटेजी काम नहीं करता। बट अगर आप कंटिन्यूसली फॉलो करोगे तभी तो उसकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। लोग कहते हैं seventy percent accuracy, eighty percent accuracy, तो वो एटी परसेंट एक्यूरेसी कब होता है कि अगर आपने सौ trade लिया, अगर आपने हंड्रेड ट्रेड्स लिया तो उसमें से जो सेवेंटी ट्रेड्स होंगे वो आपके प्रॉफिट्स में होंगे और थर्टी ट्रेड्स जो होंगे वो आपके लॉसेस में होंगे। ये कहता है सेवेंटी परसेंट एक्यूरेसी का सेटअप, ठीक है। तो क्या आप जानते हैं कि वो थर्टी स्टॉप लॉस वाला जो trade होगा वो कौन सा है? हो सकता है वो शुरुआत के तीस स्टॉप लॉस ले ले, हो सकता है वो बीच में कुछ स्टॉप लॉस ले, हो सकता है वो शुरुआत के सत्तर स्टॉप लॉस सत्तर प्रॉफिट दे दे, लास्ट के तीस स्टॉप लॉस खाए। तो आप नहीं जानते हो कि कौन सा वो वो trade होने वाला है जो मुझे प्रॉफिट देगा, जो मुझे लॉस देगा। बट इतना मुझे पता है कि सौ trade मैं लूंगा, उसमें से सत्तर में प्रॉफिट में रहूंगा और तीस मेरे लॉसेज में होंगे। और ऊपर से मैंने रिस्क रिवॉर्ड को मिला दिया कि हाँ अगर मेरा सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस है तो मैं कम से कम डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट टारगेट लूंगा, वन इस टू टू तो लूंगा ही लूंगा। तो अब क्या है कि जब आप लॉसेस कर रहे हो तो एक रुपया, जब कमा रहे हो तो दो रुपया, और ऊपर से आपकी एक्यूरेसी भी सेवेंटी परसेंट की है। तो एक्यूरेसी आप कब तक कब पकड़ पाओगे जब आप पूरा trade लोगे? अब आपको कोई कह दिया कि भाई सेवेंटी परसेंट की एक्यूरेसी है और आप दो trade लेके पूछ रहे हो कि भाई स्ट्रैटेजी काम नहीं कर रहा। स्ट्रैटेजी आप कम से कम हंड्रेड ट्रेड्स लो, उसमें से अगर सत्तर trade प्रॉफिट में ना जाए तब कहो कि हाँ स्ट्रैटेजी काम नहीं कर रहा। अब देखो God Father पिछले मैं एक महीना दिए हुए मुझे लगता हो गया, और एक, एक महीने कम से कम बाईस तेईस चौबीस दिन तो हो ही गया होगा। चौबीस दिन में मैं कहता हूँ आप जाके बैक टेस्ट करो, कम से कम मैं कहता हूँ पाँच हजार पॉइंट तो कैप्चर किया ही होगा। और अगर ये पाँच हजार कोई पॉइंट कैप्चर किया होगा तो वो अगर पंद्रह हजार से भी trade किया होगा ना तो उसके पंद्रह हजार कम से कम अभी साठ से सत्तर हजार रुपये बन गए होंगे, कहीं नहीं गए होंगे। फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड रुपये कहीं नहीं गए होंगे। आप जाके बैक टेस्ट कर लो, ठीक है। एट द मनी की बात कर रहा हूँ, अगर इन द मनी में कोई trade कर रहा हो तो उसको तो बात ही अलग है, वो तो कम से कम लाख पार कर गया होगा, एक लाख से ऊपर चला गया उसका प्रॉफिट। बट अगर कोई एट द मनी में भी trade किया होगा ना God Father strategy को पिछले चौबीस दिन से, तो पंद्रह हज़ार भी अगर वो लेकर के मार्केट में आया होगा, जो कि रिकमेंडेशन नहीं है पंद्रह हज़ार से trade नहीं करना, कम कम से कम अगर आपके पास एटलीस्ट फिफ्टी थाउजेंड है देन आप पंद्रह हज़ार से trade कर सकते हो, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट नाम का भी कोई चीज़ होता है। जब तक आपके पास एज अ फंड में पैसे नहीं होंगे आपकी साइकोलॉजी काम नहीं करेगी, ठीक है। तो जब तक अच्छे खासे फंड नहीं हो तब तक trade, बट मैं ये बता रहा हूँ कि अगर कोई पंद्रह हज़ार से भी trade किया होगा ना, फिफ्टीन थाउजेंड से भी, तो वो फिफ्टीन थाउजेंड ऑन एन एवरेज मैं कह रहा हूँ कम से कम साठ हज़ार तो बन ही गया होगा। आप जाके बैक टेस्ट कर लो, मैं इसको लो मैं ठोक के कह सकता हूँ चैलेंज के साथ, गारंटेड, ठीक है। कोई उसमें वो छुपाने वाली बात नहीं है। आप चैनल पे जाके देख लो, वीडियो एक महीने पहले लगभग अपलोड हुआ होगा, दो तीन वीक पहले अपलोड हुआ है, बाईस चौबीस दिन के बाद trading हुआ है और बाईस चौबीस दिन में चार पाँच हज़ार तो ईजिली कैप्चर किया है, ठीक है। और जब से गॉडजिला दिया हूँ, जब से गॉडजिला मैं दिया हूँ, गॉडजिला ऑन एन एवरेज मैं कहूँ दो हज़ार तीन हज़ार पॉइंट कैप्चर कर चुका है स्कैल्पिंग वाला। भाई इसका तो कोई जवाब ही नहीं है, गॉडजिला तो अलग लेवल का है स्ट्रेटेजी। अब आप यूज़ करके पैसा नहीं बना पा रहे हो, ये आपके फॉल्ट है, ठीक है। ये देखो कल के रेट में, आज के रेट में इतना सारा प्रॉफिट ये कैप्चर कर करके दिया है गॉडजिला स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी। आप बाइंग में पैसा कमा रहे हो, सेलिंग में पैसा कमा रहे हो, अच्छा बड़े टाइम फ्रेम पे आप पैसा कमा रहे हो, और क्या चाहिए। लेकिन लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट्स आएगा उसको रखना नहीं चाहेंगे और उसको लॉस में कन्वर्ट कर देंगे। तो सबसे बड़ा जो मैं टिप्स शेयर करने वाला था God Father God Zilla scalping strategy से, कि कम से कम अगर कोई भी स्ट्रेटेजी को आप फॉलो कर रहे हो वन मंथ रेगुलरली फॉलो करना है। अगर आपको इसकी एक्यूरेसी को चेक करना है तो वन मंथ रेगुलरली फॉलो करें। और दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि अगर मार्केट आपको बड़े स्टॉप लॉस दे रहा है, ठीक है। मैं कहता हूँ, लोग कहते हैं कि भाई इतना बड़ा स्टॉप लॉस मैं कैसे trade करूंगा, मैं थोड़ा लॉजिक समझाता हूँ। अगर मार्केट ऐसा कंडीशन क्रिएट कर दे जहाँ पे आपको स्टॉप लॉस बढ़ा रहा है, तो क्या करना है कि आप मार्केट को फिक्स नहीं कर सकते, आप मार्केट को चेंज नहीं कर सकते, लेकिन अपने आप को तो चेंज कर सकते हो ना। अगर मान लो आप पर डे हंड्रेड लॉट्स में trade करते हो, हंड्रेड क्वांटिटी से trade करते हो, तो उस दिन हाफ क्वांटिटी कर लो जिस दिन बड़े स्टॉप लॉस आ रहा है। मुझे पता है कि ये स्टॉप लॉस आ रहा है लेकिन ये स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, मेरे को टारगेट ही मिलेगा। लेकिन अगर by the way market reverse भी हुआ तो हमको स्टॉप लॉस जाएगा। तो हम हंड्रेड क्वांटिटी से जो trade कर रहे हैं और मेरा स्टॉप लॉस बढ़ा रहा है, तो हम अपने आप को चेंज कर लेंगे। मार्केट को तो हम ये नहीं ना कह सकते कि भाई तुम फिफ्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस बना दो हमें, वो तो मार्केट नहीं करेगा। लेकिन आप अपने को तो चेंज कर सकते हो ना कि हाँ चलो मैं सौ क्वांटिटी डेली trade करता था, आज मैं पचास क्वांटिटी trade करूंगा, कि अगर कल के डेट में मुझे सौ क्वांटिटी में प्रॉफिट भी होता तो पाँच हज़ार का और लॉस भी होगा तो पाँच हज़ार का। इस टाइप में अगर आप अपने आप को शिफ्ट करने लग गए कि मार्केट को आप चेंज करने के बारे में मत सोचो, मार्केट को आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। और जितने भी लोग मार्केट से रिवेंज लेने की कोशिश करते हैं, बदला लेने की कोशिश करते हैं, मार्केट उन्हें कहीं का नहीं छोड़ता। तो मार्केट को एज अ फ्रेंड ट्रीट करो और कोशिश करो कि अगर मार्केट अपने आप को बड़ा स्टॉप लॉस दे रहा है, अगर मार्केट आप, आपके सेटअप पे बड़ा स्टॉप लॉस क्रिएट कर रहा है, तो आप क्या करो, आप अपनी क्वांटिटी कम कर लो। That's why कि बड़े क्वांटिटी पे और छोटे क्वांटिटी पे उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़े, क्योंकि अगर लॉजिकली आप सोच के देखो कि अगर मान लो आप बड़ा क्वांटिटी से trade कर रहे थे तो स्टॉप लॉस छोटा आ रहा था, छोटा स्टॉप लॉस में अगर वो स्टॉप लॉस भी खाता तो बड़ा क्वांटिटी का सेम ही स्टॉप लॉस आता, और अगर मान लो स्टॉप लॉस बढ़ा रहा है तो क्वांटिटी छोटा कर लेंगे तब भी स्टॉप लॉस बराबर ही आएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, मार्केट को चेंज करने चले जाते हैं और that's why हम स्ट्रेटेजी की एक्यूरेसी को कम कर देते हैं। तो ये पॉइंट दो ध्यान में रखना है, क्या क्या रेगुलरली वन मंथ तक फॉलो करना है, और दूसरा जब भी स्टॉप लॉस बड़ा लगने लगे क्वांटिटी को हाफ कर दो। और सबसे बड़ी बात मैं आज बता देना चाहता हूँ, कल के दिन एकदम अलर्ट होकर trade करना है, क्योंकि कल क्या है, कल एक्सपायरी है, कल एक्सपायरी है, कल प्रीमियम को जीरो होना है, ठीक है। तो अगर प्रीमियम जीरो होगा, that's why आप समझ लो कि ऑन एन एवरेज मैं कहूँ, मुझे ऐसा लगता है कल प्रीमियम बहुत ज़्यादा डीके होने वाला है, क्योंकि प्रीमियम बहुत बड़ा हुआ है। आपने कभी ऐसा देखा कि मार्केट में फ्राइडे, वेडनेसडे, वेडनेसडे थर्सडे के आसपास मार्केट पहुंचा, ट्यूसडे वेडनेसडे चल रहा है और प्रीमियम तीन सौ का मिल रहा है। आज मैं बता रहा हूँ, आज मैं trade कर रहा था ना, मुझे तीन सौ, तीन सौ का, चार सौ, चार सौ का प्रीमियम मिल रहा था। तो तीन सौ का प्रीमियम आप सोचो इसको जीरो होना है कल, कोई एक साइड तो जीरो होगा ही होगा, ये तो कंफर्म है। अगर एक पॉइंट भी बच जाता है that means वो जीरो होगा। तो अगर तीन सौ पॉइंट को जीरो होना है तो वो ऐसे तो जीरो होगा नहीं, तो वो क्या करेगा, डीके करेगा। तो कल आप trade करोगे, ऑप्शन बाइंग करोगे, कल आप ऑप्शन बाइंग करोगे, क्या होगा, प्रीमियम बढ़ा हुआ है, आप महंगा खरीदोगे, जरा सा मार्केट एक दो कैंडल होल्ड किया, सारा प्रीमियम डीके हो जाएगा, क्योंकि कल उसको एक्सपायर होना है। That's why मैं कह रहा हूँ अलर्ट होकर trade करना है। और मैं तो कहूँगा कल एकदम क्वांटिटी कम करके trade करो, और जिनके पास आज प्रॉफिट हो चुका है मैं कहूँगा कल trade ही मत करो, सिंपल। मैं तो trade नहीं करने वाला कल, क्योंकि मुझे पता है मार्केट में प्रीमियम बहुत महंगा हो रखा है और कल उसको एक्सपायर होना है, कल जीरो होना है, तो वो जीरो कैसे होगा, वो डीके करेगा। तो यानी आप बाइंग करेंगे और एक कैंडल भी मार्केट अगर होल्ड कर रहा है तो बहुत फास्ट डीके होगा।
हम कुछ नहीं करेंगे, मार्केट हमें लॉस दे देगा। That's why मैं कह रहा हूँ थोड़ा प्रिकॉशन में trade करना है, अलर्ट होकर trade करना है। और जिन्हें आज प्रॉफिट अच्छा खासा हो गया है, बीस तीस चालीस हज़ार का जिन्हें भी प्रॉफिट हो चुका है, वो कल trade नहीं करेंगे, सिंपल सा रूल है, ठीक है। ये तीन पॉइंट को दिमाग में रखना है। और बजट का डे चल रहा है, मार्केट कब किधर फ्लक्चुएट कर जाए कहना मुश्किल है। तो वैसे भी मैं TELEGRAM पे अपडेट कर दिया था कि हाफ क्वांटिटी से trade करो जब तक बजट खत्म नहीं हो जाता है, ठीक है, क्योंकि बजट का इंपैक्ट मार्केट पे बहुत ज़्यादा पड़ते हो पड़ता है। आप आज का देख लो ना मार्केट, आज क्या हुआ, ऐसा मार्केट आप बहुत कम देखे होगे, रेयर केस होता होगा कि मार्केट एकदम से ऊपर की ओर गया। ये देखिए मार्केट क्या किया, एकदम से यहाँ से ऊपर की ओर गया और एकदम से नीचे की ओर आ गया। ये क्या है? ये प्राइस एक्शन का रूल है। ये प्राइस एक्शन की वजह से ऐसा हुआ नहीं, ये बजट की वजह से हुआ। अगर यहाँ पे कोई, मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे कोई पॉजिटिव न्यूज़ आया, मार्केट ऊपर चला गया, जैसे कोई नेगेटिव न्यूज़ आया मार्केट नीचे आ गया। अभी न्यूज़ ड्रिवन मार्केट चल रहा है, तो हमें अलर्ट होकर trade करना है, हम मार्केट से फाइट नहीं करेंगे। और सबसे बड़ी बात कि अभी अवॉइड करेंगे, और कल तो पक्का अवॉइड करना है, कल एक्सपायरी है, नहीं तो डीके हो जाएगा, फिर मुझे मत कहना कि मुझे पता नहीं था कि डीके हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इनफैक्ट God Father भी कल यूज़ नहीं करना, जिन जिन्हें करना है एकदम क्वांटिटी कम कर दो कि अगर जाएगा भी तो प्रॉफिट दूंगा, घर से पैसे नहीं दूंगा, सीधा बात। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। और जितने भी लोग स्टॉप लॉस ट्रेलिंग कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं कि स्टॉप लॉस को ट्रेल करके बड़े प्रॉफिट्स कैसे कैप्चर कर सकते हैं, जैसे ये वाला trade था गॉडजिला में, यहाँ पे trade था, ये एकदम टॉप पे इस लेवल पे trade था और इस लेवल से मार्केट यहाँ तक आया, यहाँ तक भी कैप्चर हुआ है प्रॉफिट, ठीक है। तो ये ट्रेलिंग कॉन्सेप्ट से आप कैप्चर कर सकते हैं, नॉर्मल कॉन्सेप्ट से इतना बड़ा प्रॉफिट आप कैप्चर नहीं कर सकते। तो अगर जिन लोगों को भी प्रॉफिट ट्रेलिंग कॉन्सेप्ट सीखना है, आप मुझे कमेंट करके बताएं कि हाँ मुझे सीखना है, that's why मैं आ, सिखा दूंगा। बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, एक बार सीख जाओगे तो बड़े बड़े टारगेट्स ईजिली अचीव हो जाएंगे, ईजिली कैप्चर हो जाएंगे, बट बिना ट्रेलिंग का आप बड़े मूव्स नहीं कैप्चर कर सकते, ठीक है। तो तब तक के लिए अच्छे से रहे, सेफली trade करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे और अच्छे से trade करें, सेफ होकर trade करें। बजट चल रहा है और कल ध्यान रहे थर्सडे है, एक्सपायरी है, डीके बहुत फास्ट होगा क्योंकि प्रीमियम बहुत अभी भी महंगा है, ठीक है। एट द मनी का प्रीमियम तीन तीन सौ रुपये का आ रहा है, आप समझ लो। अभी ऑन एन एवरेज मुझे याद है कि पिछला एक्सपायरी पे प्रीमियम अराउंड सौ रुपया डेढ़ सौ रुपये का हो जाता था, सौ रुपया एक सौ बीस रुपये के आसपास रहता था। जो अभी मुझे प्रीमियम कितना मिल रहा है, तीन सौ का, तो उसे गलना है, वो जीरो होगा और वो जीरो होगा तो मतलब क्या, डीके होगा। मार्केट तो वहीं रहने वाला है, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होगा, उसे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो कल अलर्ट होना है। मैं तो कहूँगा जिन्हें प्रॉफिट आज हो गया है वो trade मत करो, और जिन भी लोगों ने God Father God Zilla use किए होंगे वो पर लॉट कम से कम आज बीस से पच्चीस हज़ार प्रॉफिट में होंगे, कहीं नहीं गया होगा पैसा, ठीक है। तो उस प्रॉफिट को कैप्चर करके रखें, कल लॉस नहीं करना है, ठीक है। फिर हम लोग नेक्स्ट वीक नेक्स्ट एक्सपायरी से चेक देखेंगे बढ़िया से मार्केट को, कल बस मार्केट को वॉच आउट करना है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। आ, जितने भी लोग trading कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं कमेंट करके मेक श्योर जरूर बता दें, तभी मैं वो कॉन्सेप्ट वाली वीडियो लेके आऊँगा। That's all, bye bye.